So hey guys, welcome to exam news. मेरे प्यारे class 10th and 12th students, guys CBSE के रिजल्ट की डेट को लेके YouTube and news and medias में बहुत ज्यादा डिफरेंस हो चुका है। सो, आज मैं एक लॉजिकल बात करूंगा जिससे तुम्हें पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली CBSE का रिजल्ट किस डेट को आने वाला है, क्योंकि CBSE ने अभी तक तो कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट दी ही नहीं है। सो, हम बात करेंगे बिल्कुल लॉजिक की, बट उसके पहले ये देखते हैं कि न्यूज में क्या-क्या चीजें चल रही हैं। सबसे पहले यहां पर आते हैं इस न्यूज में, और यहां पर ये न्यूज है एग्जैक्टली फाइनेंस, फाइनेंशियल एक्सप्रेस से, और यहां पर देखो CBSE ने सी, uh, कोई ऑफिशियल न्यूज नहीं है, बट सिंपली यहां पर डायरेक्टली लिखा हुआ है कि जो क्लास टेंथ वाले बच्चों का रिजल्ट है वो आने वाला है फोर्थ ऑफ जुलाई को, एंड जो क्लास ट्वेल्थ वालों का रिजल्ट है वो आने वाला है टेंथ जुलाई को। ये तो रही एक न्यूज़पेपर की बात। अब तुरंत मूव करते हैं हम अपने दूसरे न्यूज़पेपर पे और देखते हैं वहां पर क्या लिखा हुआ है। सिंपली यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है, CBSE class 10th and 12th result of the term 2 to be declared by the July end. और ये न्यूज भी आज की ही है, बहुत पुरानी न्यूज नहीं दिखा रहा हूं मैं। देखो थर्टीएथ जून की न्यूज है और दोपहर के साढ़े बारह बजे ही आई है ये न्यूज। तो यहां पर एक जगह जुलाई एंड दिखा रहा है और एक जगह जून का फर्स्ट और सेकंड वीक दिखा रहा है। तो कंफ्यूजन है, दूर करते हैं। चलो ध्यान से समझना और बिल्कुल एक एक पॉइंट को समझेंगे और पता कर लेंगे कि CBSE का ऑफिशियली रिजल्ट कब आने वाला है। तो देखो हम आ चुके हैं अभी यहां पर, हमारे पास हमें पता है कि एक एग्जाम हो रहा है सीयूट का, है ना, सीसीयूटी या सीयूट का। इस एग्जाम की डेट कब है? 15 जुलाई। कब है डेट? 15 जुलाई से लेके इसकी डेट है अप्रोक्सीमेट 10 अगस्त तक, ठीक है। CBSE कभी ऐसा नहीं करती कि एक एग्जाम की डेट के बीच में तुम्हें कंफ्यूज करे, तुम्हें परेशान करे। तो CBSE इतनी अच्छी है, ये रिजल्ट जो होगा वो 15 जुलाई से हमेशा पहले ही देगा। अब इसका मतलब ये तो नहीं कि बहुत पहले दे दे। एंड CBSE कभी भी इस चीज को डिक्लेयर नहीं करती है कि रिजल्ट जो होगा वो इस दिन आएगा, इस दिन आएगा। CBSE क्या करती है, शांति बैठे, शांत से बैठी रहती है और एक दिन अचानक से रिजल्ट को अपलोड कर देती है। इसका एक रीजन भी है। रीजन ये है कि अगर तुम्हें पता चल गया कि मान लो 10 को रिजल्ट आने वाला है, तो तुम 8 तारीख से और 9 तारीख और 10 तारीख को तीनों बैठ जाओगे वेबसाइट को रोज का रोज अपडेट कर चेक करने में। इससे क्या होगा, वेबसाइट स्लो हो जाएगी, इतनी बॉन्डविड्थ तो मिलती है नहीं, तो लाखों बच्चे देख रहे हैं अपना रिजल्ट, तो कहीं ना कहीं वेबसाइट स्लो हो जाएगी और वेबसाइट हो सकता है क्रैश भी हो जाए। बट उसके लिए क्या करती है CBSE, कभी भी क्लियर नहीं करती कि रिजल्ट इस डेट को आएगा। एंड यहां पर लॉजिकली समझो कि 15 जुलाई से 10 अगस्त के बीच में तो रिजल्ट आ ही नहीं सकता क्योंकि सीसीयूटी वालों का एग्जाम है। रिजल्ट हमारा आएगा इसके पहले, तो मान लेते हैं कि रिजल्ट हमारा 10 से 12 के बीच में आने वाला है, क्योंकि ऑफिशियली देख लो कि एग्जाम के इतने दिन पहले तो रिजल्ट आ ही जाएगा, तक का बच-, ताकि बच्चा टेंशन फ्री होकर एटलीस्ट एग्जाम देने जा पाएगा। इस सो मेरे अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगता है कि जो हमारा रिजल्ट है क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ वालों का रिजल्ट है वो 10 तारीख और 12 तारीख के बीच में कहीं ना कहीं आ जाएगा। गाइस बात करते हैं बेस्ट ऑफ आइदर टर्म की, तो उसके लिए बच्चों तुम लोगों का सपोर्ट मुझे बहुत कम मिल रहा है। मैं ट्वीट पे ट्वीट रोज का रोज कर रहा हूं एंड तुम लोगों के रिस्पॉन्स बहुत कम आ रहे हैं बच्चों, तो ज्यादा से ज्यादा ट्विटर एंड Instagram पे मुझे फॉलो कर लो। यस, Instagram पे इसलिए कि वहां तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम हो रिजल्ट से लेके तुम डायरेक्टली मुझे डीएम कर सकते हो। माई Instagram and Twitter दोनों ही अकाउंट सेम है, S U R Y A zero three one five. And Instagram पे तुम मुझे डीएम भी कर सकते हो बच्चों। तो मेक श्योर ऐसी ही अफवाहों से दूर होकर सच्चाई के साथ अगर न्यूज सुनना है तो exam news को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फ्रेंड्स तक अपने शेयर करो, ताकि जो भी बच्चे बिल्कुल टेंस्ड हैं कि रिजल्ट यार कब आएगा कब नहीं आएगा, यहां पर यह दिखाया जा रहा है, यहां पर यह दिखाया जा रहा है, इस यूट्यूब वीडियो पे यह दिखाया, इस पे यह बताया जा रहा है, वो सारी कंफ्यूजन दूर कर दो, क्योंकि रिजल्ट का डेट अभी भी CBSE ने ऑफिशियल नहीं बताया, बट हमने एज अ गेस पूरी तरह से क्लियर कर लिया है कि रिजल्ट कब आने वाला है गाइस। सो मिलते हैं फिर नई वीडियो में। Till then don't forget to like, share and subscribe. Good luck.